तो चलिए फ्रेंड्स, एक और नई वीडियो लेकर आपके सामने हम आ चुके हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं वीवो फोन्स कंपनी के बारे में, क्योंकि हमने दो फ़ोन जो सिलेक्ट करें, एक तरफ वी सीरीज़ का फ़ोन रखा है, एक तरफ मैंने एक्स सीरीज़ का फ़ोन रखा है। दोनों मोस्ट पॉपुलर सीरीज़ है वीवो फ़ोन की। यहाँ पर एक्स सीरीज़ जो है फ्लैगशिप सीरीज़ के नाम से जानी जाती है, बट इस बार जो चेंजेस हुए हैं major updates obviously V series के अंदर किए गए हैं। V forty, V forty pro दो फ़ोन निकल कर आए हैं। हम बात करेंगे V forty versus X hundred के बारे में, क्योंकि यहाँ पर ज़ाइस का कोलेब्रेशन v40 के अंदर भी आ चुका है। तो प्राइस डिफरेंट पंद्रह हज़ार का, बट चीज़ें क्या क्या आपको डिफरेंट मिलती है, क्या आपको वी सीरीज़ की तरफ जाना चाहिए फिर एक्स सीरीज़, तो बिल्कुल वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि एक लाख सब्सक्राइबर हमारे जल्दी से जल्दी हो जाए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ। तो सबसे पहले लुक्स और डिजाइन की अगर मैं बात करूँ तो पूरा चेंजेस आपको मिल जाएगा, क्योंकि एक्स सीरीज़ के अंदर आप देखें तो बिल्कुल एक सर्कुलर शेप में बड़ा सा कैमरा मॉड्यूल मिलता है, कटआउट, जो कि चांद के शेप में आपको नजर आ जाएगा थोड़ा थोड़ा सा। बाकी v40 के अंदर भी यहाँ पर सर्कुलर शेप में आपको यहाँ पर दो कैमरा लेंसेज मिलते हैं, ज़ाइस का कोलैबोरेशन हाईलाइट है, स्मार्ट ऑरा लाइट का सपोर्ट मिल जाएगा, कैमरा एलिप्स मोड में दिया है, कटआउट थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, तो बैक केस लगा के रखना जरूरी सा है। तो चलिए बात करें फ़ोन के यहाँ पर बॉडी के बारे में, तो ग्लास बैक दोनों फ़ोन मिल जाएगा, एक तरफ मेटेलिक फ्रेम मिलती है, एक तरफ प्लास्टिक का फ्रेम दिया है। बट आईपी रेटिंग्स की अगर बात करें तो दोनों में बिल्कुल सिमिलर सी है, दोनों फ़ोन आप पानी में डुबा सकते हैं बेझिझक, I P sixty eight आपको मिल जाएगा। वेट और विड्थ की अगर बात की जाए, विड्थ थोड़ी सी x100 की ज़्यादा है, वेट टू हंड्रेड ग्राम के ऊपर जाता है, v40 आपको मिलता है वन नाइन्टी ग्राम का, थिकनेस सेवन पॉइंट फाइव एम की दी गई है। तो नो डाउट डिजाइन और लुक्स के मामले में दोनों फोन आप अपने हिसाब से यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए बात करें दोनों फोन के डिस्प्ले क्वालिटी को लेकर, तो यहाँ पर साइज तो आपको सिमिलर सा मिलता है, सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच का डिस्प्ले मिलता है, फुल एच डी प्लस प्लस यहाँ पर वन पॉइंट फाइव की रेजोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ काफ़ी बेस्ट है। प्लस वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो दोनों फोन में नजर आया है हमें। थ्री डी करो डिस्प्ले दोनों फोन में देखने को मिल जाएगा, तो एंगल ऑफ व्यू कोई सा भी हो वीडियो का, काफ़ी अच्छी वीडियो क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगी। स्क्रीन टू वीडियो रेशो 93 के ऊपर ही आपको दोनों फोन का नजर आता है, मतलब बेजल्स और चिन के साइज काफ़ी कम आपको देखने को मिलती है। तो जो मेजर अपडेट्स अगर दी गई है v40 के अंदर, ये इस चीज़ को लेकर है कि यहाँ पर आपको जो है पिक ब्राइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा मिल जाएगी एज कंपेयर x100, क्योंकि नया फोन है तो फोर्टी फाइव हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस डालकर दे दिया है कंपनी ने। तो आउटडोर के लिए नो डाउट काफ़ी अच्छा व्यू आपका यहाँ पर सभी एप्लीकेशन को पर ओपन करेंगे तो दिख जाएगी। बाकी यहाँ पर थ्री थर्टी हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस आपको x100 में मिल रहा है, तो यहाँ पर भी ऑब्वियसली आउटडोर के लिए काफ़ी सफिशिएंट लाइट आपको डिस्प्ले में यहाँ पर नजर आती है। पिक्सल डेंसिटी सिमिलर सी आती है, 445 के अराउंड आपको दोनों में पिक्सल डेंसिटी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। प्रोटेक्शन टाइप की अगर मैं बात करूँ तो एक तरफ स्कॉट एक्सटेंशन अप का सपोर्ट मिलता है, एक तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट मिलता है, तो ये डिफरेंस है। बाकी आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटीज़ की डिस्प्ले दोनों फोन में देखने को मिल रही है। तो सबसे ज़्यादा वेल फोकस्ड जो होता है कंपनी का वीवो में, यहाँ पर कैमरा कैमरा पर रहता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो काफ़ी मेजर अपडेट्स v40 में मिल रहे हैं। दो लेंस आपको मिलते हैं जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस आता है जो कि न्यू सेंसर के साथ आता है सोनी के, Sony I M X nine hundred twenty one का सपोर्ट मिल जाएगा आपको। इसमें सेकंड जो लेंस है वो भी 50 मेगापिक्सल का मिलता है आपको, जो कि अल्ट्रा वाइड सपोर्ट करेगा, वन वन सिक्स डिग्री तक फील्ड ऑफ मिल जाएगा। जाइस का कोलेबोरेशन जो कि चीज़ें हमें एक्स सीरीज़ में मिलती थी वो वी सीरीज़ में आ चुकी है। स्मार्ट ऑरा लाइट का सपोर्ट भी आपको कंपनी ने दे दिया है।
फ्रंट डिस्प्ले के अंदर जो सेंसर आपको तो कैमरा सेंसर है आपके सामने, यहाँ पर आपको इसके अंदर भी पचास मेगापिक्सल मिलता है, जो कि ये भी ऑटो फोकस की क्वालिटी के साथ आएगा, प्लस जाइस की टेक्नोलॉजी फ्रंट साइड पर भी यहाँ पर वर्क करेगी। x100 जो कि यहाँ पर भी इसी के लिए थोड़ा सा महंगा पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर डेडिकेटेड चीज़ें दी गई हैं कंपनी ने, क्योंकि x100 में आपको मिलता है प्राइमरी लेंस पचास मेगापिक्सल का, जो कि Sony I M X nine hundred twenty पर बेस्ड आएगा। वहीं पचास मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए दिया है, जो कि वन वन सिक्स डिग्री तक फील्ड कवर करेगा, लेकिन टेलो टेलीफोटो लेंस आपको दिया, दिया है, जो कि पोर्ट्रेट की क्वालिटी को थोड़ी सी बिल्कुल इनहेंस करेगा। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस मिल जाएगा, जो कि आपको थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ मिलता है। ये जो है फोटो है इससे काफ़ी बेहतरीन आ जाएंगे। जाइस कोलेब्रेशन तो मिलता है, प्लस टी स्टार की कोटिंग है, जो कि नाइट में और लो लाइट के अंदर फ्लेयर्स जो निकालता है आपका फोटो, वो यहाँ पर इसको भी ये कम कर देता है। तो ये थोड़ा एडवांटेज हमें एक्स सीरीज में मिलते हैं। तो चलिए दोनों फोन के वीडियो कैपेसिटी की अगर बात करें तो हाई रेजोल्यूशन सेटिंग आप अगर देखें तो यहाँ पर फोर के सिक्सटी एफ पी एस में आप शूट कर पाएंगे x100 के अंदर, but four K thirty F P S आपका high resolution V four V forty में मिलता है आपको। बाकी अल्ट्रा वाइड क्वालिटी वीडियो के अंदर आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, और इसी के साथ साथ यहाँ पर जो है आप इसके अंदर पोर्ट्रेट वीडियोग्राफी भी दोनों फ़ोन के अंदर कर पाएंगे, तो ये काफ़ी बेस्ट चीज़ है। बाकी अगर पोर्ट्रेट्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपके सामने ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। यहाँ अगर देखेंगे आप तो थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट मिल जाएगा, जो कि फोटो को काफ़ी नेक्स्ट लेवल पर लेके जाता है। जो फिल्टर्स हमें यहाँ पर एक्स सीरीज में मिल रहे थे वो इस बार v40 में मिल जाएंगे। सारी चीज़ें यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाती है। प्लस यहाँ पर जायज़ के फिल्टर्स भी हैं, जो कि बी स्पीड वगैरह जो चीज़ें हमें यहाँ पर एक्स सीरीज में मिलती थी वो v40 के अंदर भी डालकर कंपनी ने दे दी है। तो ये थोड़े से फोटोग्राफी के कंसेप्ट को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाता है we series के अंदर। बाकी फिल्टर्स की अगर मैं बात करूँ तो एज अ आपको लो लाइट के लिए, वेडिंग फोटोग्राफी के लिए और अलग अलग कंडीशंस के हिसाब से आप ओकेशनली जो भी चीज़ें अगर करते हैं life day to day life में, उनके हिसाब से फोटो यहाँ पर क्लिक कर पाएंगे। नॉर्मल फोटोज़ की बात करें तो आपको यहाँ पर भी कलर स्टाइल्स मिल जाती हैं, जैसे कि यहाँ पर विविड टेक्सचर नेचुरल जो कि जायज़ के साथ आती है, ये चीज़ें हमें यहाँ पर बिल्कुल नेचुरल कलर निकालना आपको, तो वो चीज़ें भी इन दोनों फोन में यहाँ पर दी गई है। और स्पेशली नाइट फोटोग्राफी के शौकीन अगर आप हैं यहाँ पर तो आपको पैनोरमा प्लस एस्ट्रो मोड और सुपर मून का सपोर्ट भी यहाँ पर मिल जाएगा। सुपर मून की अगर बात की जाए यहाँ पर तो इस फोन में आप जो फोर्टी तक टेन एक्स सपोर्ट करता है, और यहाँ पर ये फ़ोन आपका जो है यहाँ पर इसके अंदर भी टेन एक्स तक आप जो है चांद के करीब जाकर फोटो निकाल सकते हैं, प्लस स्नैपशॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। और x100 के अंदर मोर वाले ऑप्शन की मैं बात करूँ तो यहाँ पर कुछ एडवांटेज चीज़ें जो दी है, सिनेमेटिक पोर्ट्रेट्स, ये थोड़ा सा यहाँ पर यूनिक चीज़ है जो कि हमें यहाँ पर सिनेमेटोग्राफी डायरेक्टली आप x100 से क्रिएट कर सकते हैं। साथ साथ फूड ब्लॉगिंग करना, slow motion वगैरह, हाई रेजोल्यूशन सेटिंग, सारी चीज़ आपको मिल जाएगी। और वहीं अगर v40 के मोर वाले ऑप्शन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको as a normal super moon, snapshot, high resolution setting, astro mode वगैरह, डुअल मोड का कंसेप्ट भी आपको इस फोन में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फोटो की क्वालिटी की बात करें तो आपको फ्रंट साइड पे पचास मेगापिक्सल मिलता है v40 में, और x100 के अंदर आपको फ्रंट साइड पे यहाँ पर भी जो है पचास मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर है जिसमें आपको लेजर ऑटो फोकस दिया है x100 के अंदर, ऑटो फोकस इसमें भी मिल जाता है। बाकी आप वाइड फोटो ऐसा ग्रुप सेल्फी वगैरह दोनों फ़ोन में ले सकते हैं, नाइट वगैरह का शॉर्ट्स जो भी चीज़ें हैं वो सब आपको दोनों फ़ोन मिल जाएगी। वीडियो रेजोल्यूशन कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस जो कि व्लॉगिंग के लिए बेस्ट ऑप्शन है वो आपको x100 मिलता है, और फोर के थर्टी एफ पी एस आप vivo v40 से यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो रेजोल्यूशन सेटिंग वगैरह थोड़े से एडवांटेज बेस्ट ऑब्वियसली आपको फोटोग्राफी में नेक्स्ट लेवल के x100 मिल जाता है। साउंड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर वी सीरीज़ के अंदर अपडेट निकल कर आया है, इसलिए इसका थोड़ा सा आपके सामने कंपेरिजन हम एक्स एक्स सीरीज़ से कर रहे हैं, क्योंकि इस बार साउंड क्वालिटी भी बढ़ा दी गई है। ड्यूअल स्पीकर का सपोर्ट इस बार यहाँ पर v40 series में आ चुका है, जो आपको देखने को मिल जाएगा। लाउडनेस ऑब्वियसली काफ़ी बेस्ट है। बस एक्स सीरीज़ के अंदर यहाँ पर थोड़ा सा एडवांटेज और मिलता है, क्योंकि ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर के साथ साथ आपको डॉल्बी एटम का सपोर्ट भी इस फोन में यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको साउंड वगैरह की क्वालिटी तो दोनों फोन में काफ़ी बेस्ट देखने को मिल जाएगी। परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पर एक चीज़ देखेंगे, दोनों फोन के अंदर परफॉर्मेंस का लेवल अगर चेक किया जाए तो गेमिंग का एक्सपीरियंस ऑब्वियसली काफ़ी बेस्ट आपका वी वीवो के फोन्स में हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इसमें भी अपडेट्स आ चुके हैं। दोनों में ओएस सिस्टम की बात करूँ फनटच ओएस फोर्टीन पर बेस्ड आता है, बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेसर है। उसी के साथ साथ एंड्रॉइड वर्जन फोर्टीन का अपडेट मिल जाएगा। प्रोसेसर की क्वालिटी एक तरफ स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री का सपोर्ट मिलता है टू पॉइंट सिक्स गीगा हार्ट के साथ, जो कि ऐसा आप कंसिडर कर सकते हैं इस प्राइम इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। बाकी एक्स सीरीज का थोड़ा सा अपडेट ऑब्वियसली परफॉर्मेंस का नेक्स्ट लेवल पर जाता है। Three point two five giga hertz के साथ डायमेंसिटी नाइन्टी थ्री हंड्रेड का बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेसर मिलता है, जो कि स्नैपड्रैगन के एट जेन वन को सपोर्ट यहाँ पर जो है कंपेयर करता है। तो ये चीज़ आपको परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ी सी बेस्ट हमें जो है x100 में देखने को मिल जाती है। दोनों फोन के अगर यहाँ पर जो है रैम टाइप की अगर मैं बात करूँ तो आपको जो है रैम एक्सपांशन का सपोर्ट दोनों फोन मिलता है, लेकिन एक एक्स्ट्रा चीज़ वी टू चिप डालकर कंपनी ने x100 में दी है, जो कि प्रोसेसिंग क्वालिटी बढ़ाती है। लिक्विड कूलिंग का सिस्टम भी आपको जो इस फोन मिल जाएगा, तो हीटिंग इशू भी आपको x100 में देखने को नहीं मिलेगा। दोनों फोन की यूएससी स्टोरेज टाइप की बात की जाए तो थ्री पॉइंट वन पर बेस्ड आता है v40 के अंदर, और x100 में आपको यहाँ पर यूएफएस स्टोरेज फाइव फोर पॉइंट जीरो का सपोर्ट मिल जाएगा। L P D R X five X पर दोनों के रैम सपोर्ट आते हैं। और यहाँ पर अगर इसके दोनों फोन की कनेक्टिविटी की अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे वाईफाई कनेक्टिविटी दोनों में काफ़ी नेक्स्ट लेवल की मिलती है आपको। एक तरफ वाईफाई सेवन का सपोर्ट है, v40 के अंदर ही आपको वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिल जाएगा। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात करूँ तो दोनों में फाइव पॉइंट फोर के साथ आती है, और यहाँ पर इसके अंदर फाइव जी बैंड्स जितने भी इंडिया में वर्किंग में है वो सारे सपोर्ट कर देंगे, तो डुअल सिम में आप फाइव जी यहाँ पर चला सकते हैं फ़ोन के अंदर। प्लस डाटा स्पीड वगैरह काफ़ी अच्छी आपको दोनों फ़ोन में यहाँ पर नेटवर्क के मामले में मिल जाएगी। चार्जिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप यहाँ पर देखते हैं v40 के अंदर थोड़ा सा बड़ी बैटरी मिल रही है, पचपन सौ एम एच की बड़ी मिलती है, अस्सी वोट का चार्जर मिल जाएगा। टाइप सी पोर्ट के साथ ये फोन आता है, और ऊपर की तरफ आयर ब्लास्टर का सपोर्ट तो नहीं है यहाँ पर, लेकिन डुअल स्पीकर का सपोर्ट दिया है। x100 की अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे फोन थोड़ा सा वेटेड है, बट यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है हमें, लेकिन चार्जर कैपेसिटी और बड़ी दी जा रही है। एक सौ बीस वाट का चार्जर मिलता है टाइप सी पोर्ट के साथ, लेकिन यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको आयर ब्लास्टर का सपोर्ट मिल जाएगा, एन एफ सी सपोर्ट ये करता है, तो यहाँ पर थोड़ी कनेक्टिविटी की ज़्यादा बेटर क्वालिटी हमें जो है यहाँ पर x100 मिल रही है। तो रही बात ए आई के फीचर्स की, तो वो आपको दोनों मिल जाएगा। यहाँ पर जो है आप एज हटाना है किसी चीज़ को तो ऑब्वियसली ए आई रेज का ऑप्शन मिल जाता है दोनों ही फोन के अंदर, ये चीज़ आपको बेस्ट मिल जाती है। या किसी भी चीज़ को यहाँ पर ऐड भी करना तो वो चीज़ हमें एआई के फीचर्स दोनों फोन में देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं प्राइसिंग की। तो मैंने स्टार्टिंग बताया था आपको आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी वाला वेरिएंट अगर आप v40 के अंदर लेते हैं, ये फोन मिलता है आपको पैंतीस हज़ार की कीमत में। बट यहाँ पर x100 के अंदर आपको जो है यहाँ पर बारह दो सौ छप्पन जी वाला वेरिएंट मिल जाएगा लगभग लगभग साठ हज़ार की कीमत में। प्राइस ड्रॉप इस पर आ चुका है, पंद्रह हज़ार का प्राइस डिफरेंट है। बट यहाँ पर ऑब्वियसली अगर आपका बजट यहाँ पर लो है, पैंतीस मिड रेंज सेगमेंट में फ़ोन चाहिए, Vivo V forty next level की फोटोग्राफी जायज़ कोलेब्रेशन आ चुका है तो काफ़ी अच्छी फोटोग्राफी इस फोन से भी आप कर सकते हैं। बट एक नेक्स्ट लेवल प्रो लेवल की फोटोग्राफी करना है, प्रो लेवल की वीडियो शूटिंग करना है आपको, वो आपको यहाँ पर जो है x100 से मिलती है, क्योंकि वी टू चिप का सपोर्ट मिल जाता है साथ साथ में इसमें, तो बेटर यहाँ पर प्रोसेसिंग क्वालिटी बढ़ जाती है। तो फ्रेंड ये कुछ चीज़ें दोनों फ़ोन के रिगार्डिंग थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ।